तो फ्रेंड्स, आज के इस class में हम ई के उच्चारण नियम सीखेंगे। यानी पिछली class में हमने जो है ए का उच्चारण नियम सीखा था, यानी वोवेल ए का, और आज के इस class में हम वोवेल ई का हम उच्चारण नियम सीखेंगे। यानी जब किसी english के वर्ड में ई लगा रहे तो उसका हम उच्चारण कैसे करेंगे और उसका उच्चारण क्या-क्या होगा, उसी को जो है ना आज के इस class में हम सीखने वाले हैं। यदि आप जो है ना इस ई का उच्चारण नियम सीख गए तो आपको जो है ना english पढ़ने, बोलने और लिखने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम सीखेंगे ई के उच्चारण नियम। तो पहला नियम है ई का ई उच्चारण, यानी ई का ई उच्चारण, बड़ी ई। तो देखिए ई का ई उच्चारण तब होता है जब किसी वर्ड में सिर्फ कॉन्सोनेंट हो और उस कॉन्सोनेंट के बाद में यानी लास्ट में ई रहे और उसमें कोई दूसरा वोवेल न हो, तो ई का ई उच्चारण करेंगे। कैसे? मतलब कि किसी भी वर्ड में यदि सिर्फ कॉन्सोनेंट रहे और उसके लास्ट में सिर्फ ई रहे, यानी ओनली ई रहे और कोई दूसरा वोवेल नहीं हो, तो ई का हम ई उच्चारण करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए एच ई, इसको हम क्या पढ़ेंगे? ही। देखिए ही, एच के बाद देखिए ई है, इसमें और कोई दूसरा वोवेल नहीं है। एच देखिए क्या है, कॉन्सोनेंट है और इसमें सिर्फ ई है, तो इसको हम पढ़ेंगे ही। इसको हे नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? ही। ही का मतलब होता है वह, पुल्लिंग के लिए ये लगता है। यहाँ पे देखिए एस एच ई, इसको क्या पढ़ेंगे? सी। क्या पढ़ेंगे? शी। देखिए यहाँ पे भी देखिए दो कंसोनेंट है और इसमें सिर्फ ई जो है ना लास्ट में लगा है, इसलिए हम इसको पढ़ेंगे शी। सी का मतलब होता है वह। ये जो है स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग होता है। यहाँ पे देखिए डब्ल्यू ई, इसको पढ़ेंगे वी। वी का मतलब होता है हम या हम लोग। बी ई, इसको पढ़ेंगे बी। बी का मतलब होता है होना। तो आप इसको ध्यान रखिएगा, किसी भी वर्ड में यदि कंसोनेंट हो और उसमें सिर्फ ई लगा हो लास्ट में और उसमें और कोई दूसरा वोवेल ना हो, तो इस ई का उच्चारण जो होगा ना ई होगा। ठीक है, तो चलिए आगे हम और भी नियम सीखते हैं। इसके बाद हम सीखेंगे कि जब किसी वर्ड में डबल ई लगा रहे, डबल ई इस तरह से लगा रहे डबल ई, तो इसका उच्चारण क्या होगा। तो इसका उच्चारण जो होगा ना ई होगा, थोड़ा लंबा यानी दीर्घ होगा, इसका उच्चारण लंबा करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे S L double E P, इसको पढ़ेंगे स्लीप। क्या पढ़ेंगे? स्लीप। देखिए डबल ई जहाँ पे भी रहे तो इसका हम उच्चारण ई करते हैं, बड़ी ई, और इसको थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे, लंबा उच्चारण होगा इसका। स्लीप, स्लीप का मतलब होता है सोना। ध्यान रखिएगा जहाँ पे भी रहे किसी भी वर्ड में डबल ई एक साथ रहे तो इसका उच्चारण ई करिएगा, ठीक है। W double E P, weep, weep का मतलब होता है रोना। S double E see, see का मतलब होता है देखना। B double E bee, bee का मतलब होता है मधुमक्खी। D double E P, deep, deep का मतलब होता है गहरा। के एन डबल ई नी, नी का मतलब होता है घुटना। तो आप इसको अच्छे तरीके से पढ़कर समझ लीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। एम डबल ई टी, इसको पढ़ेंगे मीट। मीट का मतलब होता है मिलना। एन डबल ई डी, इसको पढ़ेंगे नीड। नीड का मतलब होता है ज़रूरत। F double E L, feel, feel का मतलब होता है महसूस। S double E N, seen, seen का मतलब होता है दृश्य। तो इसको हमेशा आप ध्यान रखिएगा, जिस भी वर्ड में डबल ई रहे तो इसका उच्चारण ई करिएगा, थोड़ा लंबा करिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे हम और भी रूल देखते हैं। यहाँ पे देखिए अगला रूल है ई ए एक साथ रहे तो उसका उच्चारण क्या होगा? ई होगा। इसका भी उच्चारण लंबा होगा, दीर्घ यानी थोड़ा सा लंबा होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा डबल ई या ई ए किसी भी वर्ड में एक साथ रहे, यानी डबल ई एक साथ में रहे और ई ए एक साथ में रहे तो इसका जो उच्चारण होगा ई होगा, बड़ी ई, और इसका थोड़ा खींचकर हम उच्चारण करेंगे लंबा। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में हम समझते हैं। आर ई ए डी, देखिए यहाँ पे आर और डी के बीच में क्या है? ई ए है, यानी ई ए एक साथ है, तो इसका उच्चारण क्या होगा? ई होगा, ठीक है। इसको पढ़ेंगे रीड। रीड का मतलब होता है पढ़ना। एस ई ए टी, इसको पढ़ेंगे सीट। सीट का मतलब होता है बैठने की जगह। एम ई ए टी, इसको पढ़ेंगे मीट। मीट का मतलब होता है मांस। एस ई ए, इसको पढ़ेंगे सी। सी का मतलब होता है समुद्र। सी एल ई ए एन, इसको पढ़ेंगे क्लीन। क्लीन का मतलब होता है साफ।
C H E A T, इसको पढ़ेंगे चीट। चीट का मतलब होता है ठगना। H E A T heat, heat का मतलब होता है गर्मी। B E A T beat, beat का मतलब होता है पिटना। L E A D lead, lead का मतलब होता है प्रमुख। E A T eat, eat का मतलब होता है खाना। यानी यहाँ पे देखिए शुरू में ई ए है, मतलब कहीं पे भी किसी भी वर्ड में ई ए एक साथ रहे तो इसका उच्चारण हम ई करेंगे, ठीक है। टी ई ए टी, देखिए इसमें शुरू में है और इसमें लास्ट में है, तब भी हम ई ए का हम क्या करेंगे, बड़ी ई का उच्चारण करेंगे। टी, टी का मतलब चाय। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ नोट में देखिए कुछ ऐसे words हैं जिसमें ई ए एक साथ है फिर भी इसका उच्चारण ई नहीं हुआ है, ठीक है, इसका उच्चारण कुछ और ही होगा। तो देखिए यहाँ पे डी ई ए आर, इसको पढ़ेंगे डीर नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, डियर। यानी किसी वर्ड में ई ए एक साथ रहे और उसके जस्ट बाद आर रहे तो इसका उच्चारण ई नहीं करते हैं, क्या करते हैं, ई करते हैं, ठीक है। जिसने यहाँ पे देखिए डियर, डियर का मतलब होता है प्रिय। टी ई ए आर, इसको पढ़ेंगे टीयर, टीयर का मतलब होता है आंसू। एच ई ए आर, इसको पढ़ेंगे हियर, हियर का मतलब होता है सुनना। B E A R bear, bear का मतलब होता है भालू। I D E A idea, देखिए यहाँ पे इसका उच्चारण आइडिया कीजिएगा, इसको हमेशा याद कर लीजिएगा। आइडिया का मतलब होता है विचार। I D E A L, इसको पढ़ेंगे आइडियल, आइडियल का मतलब होता है आदर्श। तो इसको आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि ई ए के बाद आर रहे तो इसका हम उच्चारण करते हैं ईय, ठीक है, क्या करते हैं, ईय। और यहाँ पे भी ध्यान रखिएगा इस दोनों को भी, I D E A idea, I D E A L ideal, ठीक है। तो चलिए आगे हम और भी रूल पढ़ना सीखते हैं। तो अगला रूल है ई का ए उच्चारण, यानी ई का हम ए उच्चारण कब करेंगे। तो देखिए ई का ए उच्चारण तब होता है जब किसी वर्ड में, यानी english के वर्ड में दो कंसोनेंट के बीच में ई रहता है, दो कंसोनेंट के बीच में ई रहता है तो इस ई का ए उच्चारण होता है, ठीक है। क्या रूल है कि जब किसी वर्ड में दो कंसोनेंट के बीच में ई रहे तो ई का उच्चारण हम ए करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में पी ई एन, इसको क्या पढ़ेंगे हम? पेन, यानी इस ई क्या हम ए उच्चारण करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है ना दो कंसोनेंट है और दोनों कंसोनेंट के बीच में जो है ना ई लगा है और इसमें और कोई दूसरा वोवेल नहीं है, तो इस ई का हम ए उच्चारण करेंगे। इसका करेंगे उच्चारण पेन। पेन का मतलब होता है कलम। एन ए टी नेट, यहाँ पे देखिए दो कंसोनेंट है, बीच में ई है और कोई दूसरा वोवेल नहीं है, तो इसको पढ़ेंगे नेट। नेट का मतलब होता है जाल। डब्ल्यू एच ई एन, इसको पढ़ेंगे वेन. वेन का मतलब होता है कब या जब। L A G leg, leg का मतलब होता है टांग। R A D red, red का मतलब होता है लाल। टी एच ई एन, इसको पढ़ेंगे देन. देन का मतलब होता है तब। डब्ल्यू ए डबल एल, इसको पढ़ेंगे वेल। वेल का मतलब होता है अच्छा। S E double L sell, sell का मतलब होता है बेचना। G A T get, get का मतलब होता है पाना। A double G egg, egg का मतलब होता है अंडा। तो आइए इसके बाद हम सीखेंगे ई डब्ल्यू किसी वर्ड में एक साथ रहे तो उसका उच्चारण क्या करेंगे, ठीक है। तो देखिए ई डब्ल्यू एक साथ किसी वर्ड में रहे तो इसका उच्चारण यू होता है। क्या होता है? यू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में एन ई डब्ल्यू, इसको पढ़ेंगे न्यू। न्यू का मतलब होता है नया। F E W few, few का मतलब होता है थोड़ा। यहाँ पे देखिए एन के बाद क्या है, ई और डब्ल्यू एक साथ हैं, यहाँ पे भी ई और डब्ल्यू एक साथ है लास्ट में, तो इसका हम यू उच्चारण करेंगे, ठीक है। इसको न्यू, इसको फ्यू पढ़ेंगे, ठीक है। वी आई ई डब्ल्यू, इसको पढ़ेंगे व्यू। व्यू का मतलब होता है दृश्य। D E W dew, dew का मतलब होता है ओस। इसके बाद देखिए हम ऐसा रूल पढ़ने वाले हैं जिसमें ई तो रहेगा लेकिन उसका उच्चारण अपना नहीं होगा, यानी ई जो है साइलेंट रहेगा, उसका उच्चारण नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे रूल नंबर वन में यदि ई के पहले स्वर ए आया हो तो ए का उच्चारण ए होता है और ई का उच्चारण नहीं होता है। क्या है इस रूल में कि ई से पहले यदि ए आया हो, यानी ई से पहले वोवेल ए आया हो तो ए का क्या उच्चारण करेंगे, ए करेंगे, और ये जो ई होगा इस ई का उच्चारण नहीं होगा, यानी ये जो ई है ये साइलेंट रहेगा, ठीक है। तो आइए यहाँ पे एग्जाम्पल में देखते हैं। जैसे में S H A M E, देखिए यहाँ पे लास्ट में ई है और ई से पहला वाला जो वोवेल है वो क्या है, ए है, तो इस ए का हम ए उच्चारण करेंगे और ये जो लास्ट में ई है ना इसका उच्चारण नहीं होगा, यानी ये साइलेंट रहेगा। तो इसको पढ़ेंगे शेम, इसको सेमे नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, शेम। इस ई का उच्चारण नहीं होगा। शेम का मतलब होता है लज्जा। देखिए एन ए एम ई, इसको नेम पढ़ेंगे, नेमे नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, नेम पढ़ेंगे, क्योंकि लास्ट में ई है और ई से पहला वाला जो स्वर है, ई से पहले जो स्वर आया है उस स्वर का जो है ना वो ए है, यानी वोवेल ए है, तो इस ए का हम ए उच्चारण करेंगे और इस ई का उच्चारण नहीं होगा। नेम, नेम का मतलब होता है नाम। यहाँ पे देखिए L A M E lame, lame का मतलब होता है लंगड़ा। S A M E same, same का मतलब होता है वहीं। F A M E fame, fame का मतलब होता है यश। अब यहाँ पे रूल दो देखेंगे जिसमें ई तो रहेगा लेकिन ई का उच्चारण नहीं होगा। देखिए यदि अंतिम ई के पहले आई आया हो तो आई का आई उच्चारण होता है, ई का अपना उच्चारण नहीं होता है। यानी किसी वर्ड में लास्ट वाला अक्षर वोवेल ई हो और उससे पहले वाला जो वोवेल हो वो आई हो, तो इस आई का आई उच्चारण होता है और इस ई का उच्चारण नहीं होता है। पिछले जो अभी नियम सीखे हैं इसमें क्या था कि किसी वर्ड में अंतिम अक्षर वोवेल ई रहे और इससे पहले वाला जो वोवेल आया हुआ रहेगा वो ए रहे, तो इस ए का हम ए उच्चारण करेंगे और इस ई का उच्चारण नहीं करेंगे, ठीक है। तो अभी हम रूल इसमें पढ़ेंगे ए वाला जो है कि अंतिम अक्षर ई हो और उससे पहले वाला जो वोवेल आए आई हो, तो इस आई का उच्चारण हम आई करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए डब्ल्यू I F E, इसको पढ़ेंगे वाइफ, इसको विफे नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, वाइफ। वाइफ का मतलब होता है पत्नी। देखिए यहाँ पे लास्ट वाला अक्षर जो है ना ई है और इससे पहले जो वोवेल आया है वो है आई, तो इस आई का हम आई उच्चारण करेंगे और ई का उच्चारण नहीं होगा। जैसे यहाँ पे देखिए एल I F E, इसको पढ़ेंगे लाइफ, लाइफ का मतलब होता है जिंदगी। डब्ल्यू I N E, इसको पढ़ेंगे वाइन, वाइन का मतलब होता है शराब। F I N E fine, fine का मतलब होता है अच्छा।
W H I T E white, white का मतलब होता है उजला। L I N E line, line का मतलब होता है लकीर। N I N E nine, nine का मतलब होता है नौ। K I T E kite, kite का मतलब होता है पतंग। S I Z E size, size का मतलब होता है वस्तु का आकार। W R I T E write, write का मतलब होता है लिखना। तो इसको आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि किसी भी words में अंतिम वर्ड ई रहे, यानी वोवेल ई रहे और इससे पहले वाला जो वोवेल आए रहेगा आई रहे, तो इस आई का हम आई उच्चारण करेंगे, इस ई का उच्चारण नहीं होगा। ठीक है, चलिए आगे हम और भी रूल सीखते हैं। इसके बाद हम रूल थ्री में देखेंगे, यदि अंतिम ई के पहले यानी किसी वर्ड में अंतिम ई के पहले ओ आ जाए, यानी ओ रहे, तो ओ का ओ उच्चारण होता है और ई का अपना कोई उच्चारण नहीं होता, यानी ई साइलेंट रहता है। ठीक है, नियम क्या है कि जब किसी वर्ड में अंतिम अक्षर ई रहे और इस ई के पहले जो वोवेल आया हुआ रहे वो ओ रहे, तो इस ओ का ओ उच्चारण होता है और ये जो लास्ट वाला ई रहेगा इसका उच्चारण नहीं होगा। तो जैसे यहाँ पे देखिए एन ओ एस ई, इसको क्या पढ़ेंगे, नोज। देखिए लास्ट वाला ई है और इससे पहले जो है ना वोवेल है ओ, तो इस ओ का ओ उच्चारण होगा, इस ई का उच्चारण नहीं होगा, तो इसको पढ़ेंगे नोज। नोज का मतलब होता है नाक। H O P E hope, hope का मतलब आशा। एस एम ओ के ई, इसको पढ़ेंगे स्मोक, स्मोक का मतलब होता है धुआं। J O K E joke, joke का मतलब होता है मजाक। S C O P E scope, scope का मतलब होता है विस्तार। B O N E bone, bone का मतलब होता है हड्डी। H O M E home, home का मतलब होता है घर। M O R E more, more का मतलब होता है अधिक। इसके बाद हम देखेंगे रूल नंबर फोर में, यदि अंतिम ई के पहले यानी किसी वर्ड में अंतिम अक्षर ई रहे और उससे पहले जो है ना वोवेल यू आए, तो यू का उ या यू उच्चारण होता है, लेकिन ई का उच्चारण नहीं होता है, यानी ये साइलेंट रहता है। ठीक है, तो रूल क्या है कि किसी वर्ड में यानी अंतिम अक्षर उसका ई रहे और इससे पहले जो वोवेल आए यू रहे, तो इस यू का उ या यू उच्चारण होगा, इस अंतिम ई का कोई उच्चारण नहीं होगा। जैसे मैं यहाँ पे देखिए सी यू टी E, इसको पढ़ेंगे क्यूट। क्यूट का मतलब होता है सुंदर। इसको कुत्ते नहीं पढ़ेंगे या क्यूटे नहीं पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे? क्यूट। यहाँ पे देखिए लास्ट वाला ई है और इससे पहले क्या है? वोवेल यू आया है, तो इस ई का उच्चारण नहीं हुआ है, यू का यू या उ उच्चारण होगा, तो यहाँ पे यू उच्चारण हुआ है, ठीक है। क्यूट, क्यूट का मतलब सुंदर। R U L E rule, rule का मतलब होता है नियम। J U N E June, June का मतलब होता है जून। टी यू एन E इसको पढ़ेंगे ट्यून, ट्यून का मतलब होता है ध्वनि। T U B E tube, tube का मतलब होता है नली। M U T E mute, mute का मतलब चुप। तो फ्रेंड्स आज के इस वोवेल ई के उच्चारण नियम में बस इतना ही। आप जो है ना आज के जो भी नियम बताए गए हैं आज के class में, उन सभी नियमों को आप अपने copy में लिख करके अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, समझ करके, और साथ साथ में जो इसका एग्जाम्पल दिया गया है इसको भी लिख करके आप अच्छे तरीके से इसको पढ़ना सीख लीजिएगा, ताकि इस प्रकार के कोई भी words किसी भी english का बुक हो या कहीं पे भी लिखा रहे तो उसको आप आसानी से पढ़ देंगे। और आप जो है ना आज के इस class को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए, ताकि आपके जान पहचान वाले जो भी हैं वो जो है घर बैठे आसानी से वोवेल ई के उच्चारण नियम सीख जाए, ताकि उनको जो है ना english पढ़ने लिखने और बोलने में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट english के class में।